कदम ब कदम चलते रहेंगे, बढ़ते रहेंगे, आपको बताते भी रहेंगे। ओपन माइक सेशन भी करेंगे जहां पर जो पब्लिकली बोलना चाहते हैं विदाउट नेमिंग एंड शेमिंग, क्योंकि नेमिंग एंड शेमिंग एक हद तक ठीक है, उसके बाद उससे शायद कड़वाहट और बढ़ जाती है। ये ऐसा सजेशन आया है कि जो लोग भी अपनी आप बीती लोगों के सामने सुनाना चाहते हैं, बड़े हॉल में इंडस्ट्री के सब लोग आएं और सुने, समझें कि हमारे यहाँ क्या क्या हो रहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, इंडस्ट्री से मेरी अपील है, producers, directors, casting coordinators, casting coordinators, casting directors, अक्सर वहां से शुरुआत होती है इसकी। कॉम्प्रोमाइज शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। ये मेरी गवर्नमेंट से अपील है, पुलिस से अपील है। हमने एक दो बार पुलिस को भी अप्रोच किया जब किसी कास्टिंग कोऑर्डिनेटर ने ओपनली फेसबुक पर मैसेजेस देखे हैं, व्हाट्सएप पर मैसेजेस देखे हैं, ये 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 रोल है, ये एज ग्रुप है, कंडीशन कॉम्प्रो, ओपनली बोल रहे हैं अब तो। We approach the police also and police ने कहा सर हमारी भाषा में, कानूनी भाषा में कॉम्प्रो का कोई मतलब नहीं है। सर मैं आपको बताना चाहता हूं, यदि आप अंडरवर्ल्ड की भाषा को एक्सेप्ट करते हैं कि घोड़ा मतलब बंदूक, खोखा मतलब करोड़, तो हमारी भाषा को भी एक्सेप्ट कीजिए। हमारे यहां कॉम्प्रोमाइज मतलब सेक्सुअल फेवर होता है। जहां भी इस शब्द को सुने प्लीज हमारे मेंबर की, हमारी फ्रेटर्निटी की कंप्लेंट लें और उस पर एक्शन लें। प्रोड्यूसर्स को हमारे साथ मिलकर के और यूनियंस के साथ मिलकर के तय करना होगा कि कौन सही कास्टिंग डायरेक्टर्स हैं, कास्टिंग एजेंसीज हैं, कास्टिंग कोऑर्डिनेटर्स हैं। इसकी एक वेरीफाइड लिस्ट बनानी होगी और ये प्लेज लेना होगा कि हम इन्हीं के साथ काम करेंगे। फ्लाई बाय नाइट ऑपरेटर्स जो एक्चुअली दलाल हैं उन्हें वीड आउट करें। इसमें बिना प्रोड्यूसर्स के सहयोग के हम कुछ नहीं कर सकते क्योंकि वो एम्प्लॉयर्स हैं। होपफुली इस पर कुछ काम कर पाएंगे। और उससे बड़ी बात, अब जो लोग सामने आ रहे हैं, जो सच बोल रहे हैं, प्लीज उन्हें विक्टिमाइज ना करें। ये ना कहें कि अब इस वजह से लड़कियों को काम मिलना बंद हो जाएगा, हम तो ऑफिस में भी लड़कियों को नहीं रखेंगे, पता नहीं कल को कौन क्या बोल दे। सर यही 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 मेंटालिटी प्रॉब्लम है। This is part of the problem कि अगर लड़की बोले तो यानी लड़की को काम ही मत दो। वो सॉल्यूशन नहीं है सर, वो प्रॉब्लम है। हमें अपना बिहेवियर चेक करना होगा। हम कुछ ऐसा करें ही ना कि लड़की या लड़के को बोलने की जरूरत पड़े। अपना व्यवहार बदलें। सारे शूटिंग सेट्स पर सी सी टी वी कैमरास भी होने चाहिए। Let us, डर पैदा करना जरूरी है जो मानसिकता नहीं बदलना चाहते, और इस मूवमेंट से डर पैदा हुआ है, लेकिन उस डर का परिणाम यह नहीं होना चाहिए कि हम लड़कियों को निकाल देंगे। ये क्या बात हुई? ये तो वही बात हुई, वही पैतृक सोच।
पितृवादी सोच है और कुछ नहीं है, ये ना करें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये होता है। और सेक्सुअल हैरेसमेंट तो बहुत बड़ी बात है। हमारे यहाँ तो नॉर्मल हैरेसमेंट यानी वर्किंग कंडीशंस ठीक नहीं है, पेमेंट टाइम पर नहीं मिल रहा है, लंच ब्रेक नहीं होता है, इन चीज़ों को लेकर के जब कोई शिकायत करने आता है उसे ब्लैकलिस्ट कर दिया जाता है, उस प्रोडक्शन हाउस से ब्लैकलिस्ट हो जाता है वो शख्स। लोग डर के मारे नॉर्मल बातों पर कंप्लेंट नहीं करते हैं। सेक्सुअल हैरेसमेंट तो बहुत बड़ी चीज़ है। मैं आपको एक एग्जाम्पल दूंगा। हमारे दो एक्टर्स हैं, ज्योति एंड प्रणव। उन्होंने एक प्रोड्यूसर के अगेंस्ट कंप्लेंट की। वर्किंग कंडीशंस बहुत खराब थी, वर्किंग आवर्स बहुत लेट थे, सेफ्टी नहीं थी, उनकी हेल्थ खराब हो रही थी। कॉन्ट्रैक्ट उनका साढ़े तीन साल का बना दिया गया था, जबकि ओरिजिनल वो सपोज टू बी वन year. वो छोड़ना चाहते थे। फाइनली शो बंद हो गया। हमने दो महीने का टाइम भी दे दिया था प्रोड्यूसर को कि कोई नहीं, ये इमीडिएटली नहीं छोड़ेंगे, दो महीने का नोटिस दे रहे हैं, आप इनका ट्रैक खत्म कीजिए या जो भी करना है करें। उससे पहले ही चैनल ने शो बंद कर दिया। आज की डेट में ये दोनों एक्टर अनएम्प्लॉयड हैं। पूरी टीवी इंडस्ट्री ने इन्हें ब्लैकलिस्ट कर दिया है, सिर्फ नॉर्मल हैरेसमेंट कंप्लेंट पर, बैड वर्किंग कंडीशंस, इस कंप्लेंट पर। सेक्सुअल हैरेसमेंट की कंप्लेंट वालों का क्या हाल होगा भगवान जाने। तो मेरी अपील है अपने सीनियर्स से, हमारे स्टार्स से, प्लीज इस वक्त हमें जरूरत है कि आप हमारी ताकत बने, हमारी आवाज बने, ताकि सिर्फ सेक्सुअल हैरेसमेंट ही नहीं और भी केसेस में हम लोगों को विक्टिम बनने से बचा सकें। डायरेक्टर्स, प्रोड्यूसर्स, ब्रॉडकास्टर्स, प्लीज बदलाव की जरूरत है। टीवी इंडस्ट्री का हाल क्या है आप सबको मालूम है। कितने एक्टर्स बीमारी में भी शूट करते हैं। सलीन ड्रिप चल रहा होता है सेट पर, वो ड्रिप हटा हटा करके शॉट देते हैं। क्यों? क्योंकि दिन की अट्ठारह मिनट की फुटेज चाहिए किसी भी कीमत पर। कल का टेलीकास्ट है, बरसों से यही चल रहा है, सालों सालों से जो सीरियल चल रहे हैं, सात सात आठ आठ साल से, वो भी आज तक कल के टेलीकास्ट के लिए शूट कर रहे हैं। जब आपका इकलौता एम कोर ऑफ इंडस्ट्री बन गया है अट्ठारह मिनट की फुटेज, कंटेंट की क्वालिटी क्या है, परफॉर्मेंस की क्वालिटी क्या है, रहने की क्वालिटी क्या है, मेकअप रूम्स की क्वालिटी क्या है, वॉशरूम्स की क्वालिटी क्या है, ट्रैवलिंग में कितना टाइम जा रहा है, कुछ नहीं। बारह पंद्रह अट्ठारह घंटे काम हो रहा है, सोने का टाइम नहीं मिलता। ओवर स्ट्रेस होकर के young people have died also. Executive producers महीनों महीनों पेमेंट नहीं मिलते हैं। तीन महीने का पेमेंट तो हमारा वैसे ही है, नब्बे दिन की साइकिल है, नब्बे दिन का उधार तो हमने दिया ही हुआ है। लास्ट में जब सीरियल बंद हो जाता है, हमारा नब्बे दिन का पेमेंट, तीन महीने का पेमेंट अटका होता है, वो बार्गेनिंग चिप बन जाता है तकरीबन हर प्रोड्यूसर के लिए। लॉस हो गया जी।
एडजस्ट कर लो। साल दो साल तक दौड़ाते रहते हैं उस पेमेंट के लिए। फाइनली थक हार के हम खुद कहते हैं कोई नहीं यार, फिफ्टी परसेंट ही दे दो, कुछ तो दो। परिपाटी बन गई है। अभी तो खबर आई एक चैनल ने भी एक प्रोड्यूसर जिसको लॉस हो गया उसको कहा कि अरे यार तो पूरा क्यों दे रहे हो, फिफ्टी परसेंट में सेटल करो ना, सब करते हैं। प्रोड्यूसर और चैनल का लॉस हम कब तक हम कब तक भरते रहेंगे और क्यों भरें, क्यों भरें? मेरा घर इसी से चलता है, मेरा प्रोफेशन यही है, मेरी ई एम आई, बच्चों की फीस सब इससे जाती है। आपका लॉस मैं क्यों भरूं? मैं खुद प्रोड्यूसर क्यों ना बन जाऊं भाई? मुझ में हिम्मत नहीं थी तो मैं प्रोड्यूसर नहीं बना। अपना लॉस आप भरिए ना। प्रॉफिट में से किसने हिस्सा दिया आज तक? दो हज़ार पंद्रह से कह रहे हैं, कोई सुनवाई नहीं है। ये सारी सारी प्रॉब्लम्स हैं। सेक्सुअल हैरेसमेंट तो एक हिस्सा है। एक सेट पर गए थे, जय संतोषी माँ के सेट पर, रतन राजपूत लीड कर रही थी। तकरीबन ninety sets we visited to check working conditions, bathrooms का हाल, फायर एक्सटिंग्विशर कहाँ है, फायर एक्सटिंग्विशर एक्सपायर्ड है, यूनिट को मालूम ही नहीं फायर एक्सटिंग्विशर है कहाँ पर, फर्स्ट एड बॉक्स कहाँ है, उसमें सारी मेडिसिन एक्सपायर्ड हैं, फायर ड्रिल तो आज तक हुई नहीं है किसी सेट पर। अब जब आग लग गई, कोई मर गया, उसके बाद एक दो सेट्स पर हुई। दो हज़ार पंद्रह से we been pressing, fire audit करवाइए, फायर ड्रिल करवाइए, health and safety, sexual harassment, let's इस पर काम करते हैं। सारी प्रोड्यूसर काउंसिल से कह रहे हैं, कुछ नहीं हुआ। आज फिर से अपील है उन सब से, हम सबसे केओटिक, सबसे looked down upon industry, television खासकर, क्यों है? हमारा पड़ोसी मुल्क जिसको हम एनिमी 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 कहते रहते हैं, उसका कंटेंट देखिए, अपना कंटेंट देखिए। क्यों हैं हम ऐसे? क्यों हम कंप्लेंट करने वालों को विक्टिम बना देते हैं? क्या हम ये संदेश देना चाहते हैं हमारे खिलाफ आवाज मत उठाओ, हम बदलना नहीं चाहते हैं, यही है जो है, या तो सहो या जाओ, आवाज उठाओगे काम जाएगा। Is that the message broadcasters and producers want to send to the world? This feudal mindset? This is our question. Do we not want to change? या तो कह दीजिए नहीं नहीं बदलना है हमें। एक डॉक्यूमेंट्री है उपेंद्र चान्ना जी ने बनाई है, उसको तकरीबन सौ इंटरनेशनल अवार्ड मिल चुके हैं अब तक, सौवां आज मिला है। Living on the Edge, Deglamorising Bollywood. उसकी स्क्रीनिंग हमने इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ एक्टर्स की अभी एग्जीक्यूटिव काउंसिल मीटिंग हुई थी, जहां सुनील सिन्हा और Amit Behl गए थे हमें रिप्रेजेंट करने, वहां दिखाई उनको, और इंटरनेशनल कम्युनिटी देख करके दंग रह गई कि हमारे यहाँ वर्किंग कंडीशंस ऐसी हैं।
फिया और हमारी sister concerns SAG AFTRA, Actors Equity, ACTRA, बड़ी बड़ी यूनियंस, तिरासी कंट्रीज फिया की पार्ट हैं। फिया ने लेटर लिखा है इंडियन ब्रॉडकास्टर फोरम को कि आप कृपया सिंटा के साथ डायलॉग शुरू करें, कंडीशंस चेंज होनी चाहिए। यहां हमारे एक्टर्स भले ही माने ना माने, जिस दिन भी हम स्ट्राइक कॉल दें, शूटिंग बंद हो ना हो, let this message be very clear, there are some very powerful unions backing us and all the international players. सारे चैनल्स जितने हैं, हम सब इंटरनेशनल सब इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं, सबका पेरेंट कंट्री कुछ और है एक्सेप्ट वन और टू। आप सबसे आपके देशों में सवाल पूछे जाएंगे, वहां की हमारी सिस्टर यूनियंस आपसे सवाल पूछेंगी। So please do not ignore us. We don't intend to be a small voice any more. जिस एक्सटेंट तक जाना होगा जाएंगे। प्रोड्यूसर बॉडीज भी, no, we will fight. If you try to victimize us, we'll still fight back. जो दो एक्टर हमारे इस वक्त अनएम्प्लॉयड हैं, चैनल ने इनका आर्बिट्रेटर, because इनके कॉन्ट्रैक्ट में था कि चैनल सोल आर्बिट्रेटर अपॉइंट कर सकता है किसी को भी, जिस एसोसिएशन का प्रोड्यूसर खुद मेंबर है, जिसके अगेंस्ट कंप्लेंट है, उस एसोसिएशन इम्पा को चैनल ने सोल आर्बिट्रेटर अपॉइंट कर दिया। Clear conflict of interest, blatantly illegal, but because contract में लिखा है आप कर सकते हैं। एक्टर्स को फोर्स किया गया कि आप वहां आए आर्बिट्रेशन के लिए, आर्बिट्रेशन के लिए जाते हैं, इम्पा के उन्नीस मेंबर बैठे हैं, दो मेंबर्स का आर्बिट्रेशन के लिए, उन्नीस मेंबर्स। हमारा लॉयर साथ में गया, बोलते हैं हम लॉयर को रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं। आर्बिट्रेशन में आप लॉयर को कैसे रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते? Our team started walking away, they said नहीं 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 इनको रोकिए, तो फैमिली मीटिंग है।